नमस्कार, आपका अपना चैनल Prashad Making World में एक बार फिर से स्वागत है। तो आज जो हम बनाए जा रहे हैं वो केक है। जी ड्राई, बहुत सारे dry fruits डाल के हम आज केक बनाएँगे। तो ये बहुत ही टेस्टी बन के रेडी होगा। तो क्रिसमस आ रहा है तो आप इसे ज़रूर बनाइए, रेगुलर बनाइए। इसे प्रसाद में भी बना के भी आप रेगुलर प्रसाद जो जाता है उसमें बना के भी आप इसे ले जा सकते हैं। तो आप देख ही रहे हैं तो कि आज की जो मैं केक बनाऊंगी वो biscuit से बनाऊंगी जो मैंने रखा हुआ है। तो ये दुनिया की सबसे आसान केक की recipe होगा। तो इसे कोई भी बना सकता है, बच्चे भी इसे बनाकर खा सकते हैं। तो चलिए हम इसे बनाते हैं। और बनाने से पहले आप मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, अगर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा। और आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप देखिए कि मैंने यहाँ पे लिया है ये बॉर्बन biscuit, मैंने जो लिया है डेढ़, डेढ़ पाउच लिया है मैंने, जो packets आते हैं वो डेढ़ packets मैंने इसमें लिया है, ठीक है। और ये जो पार्ले की biscuit है मैं दोनों मिक्स करके बना रही हूँ। ये पार्ले की जो biscuit है मैंने वन पैकेट लिया है, छोटा पैकेट जो आता है उसका वन पैकेट है ये। तो आप इसे कोई भी biscuit से बना सकते हैं, या मैरी मारी biscuit होता है, मारी biscuit से बना सकते हैं, पार्ले से biscuit से बना सकते हैं, ओरियो से, कोई भी biscuit आप यूज कर सकते हैं इसमें, ठीक है। तो लगभग मैंने ढाई इसमें packets biscuit लिया है। और यहाँ पे लिया है मैंने ये छोटा सा ये बाउल है मैंने, तो यहाँ पे टू टेबल स्पून akharot लिया है, वन टेबल स्पून almond लिया है, वन टेबल स्पून कैस्यू लिया है, वन टेबल स्पून मैंने किशमिश लिया है, और ये टू टेबल स्पून मैंने यहाँ पर लिया है, ये tutti frutti है तो, और वन चौथाई मैंने लिया है ऑयल। इसमें आप बटर भी मेल्ट करके डाल सकते हैं यहाँ पे। और milk लिया है, जितना रिक्वायर्ड है वो उतना मिक्स करेंगे हम। और यहाँ पे डालेंगे हम one table spoon baking powder और हाफ टी स्पून baking soda. तो देखिए यहाँ पर लिया है मैंने ग्राइंडिंग जार, इसमें हम डालेंगे अपना एक क्रश करके इस biscuit को, ठीक है। और biscuit को हम एक बार मिक्सी में चला लेंगे, ठीक है, फाइन पाउडर बना लेंगे इसका। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसे फाइन पाउडर बना लिया है। मैंने इसे जितना भी था biscuits मैंने पीस के ये पाउडर बन चुका है, देखिए, ठीक है। तो अब हम लेंगे आगे चलेंगे हम। तो हमेशा की तरफ हम लेंगे एक बाउल और बाउल में इसे शिफ्ट कर लेंगे, ठीक है, जितने भी biscuit के पाउडर है। तो यहाँ पर इसे मैंने शिफ्ट कर लिया है एक बाउल में, ठीक है। तो यहाँ पे लिया है मैंने टू टाइप्स का biscuit, इसलिए मैं अच्छे तरह से इसे मिक्स कर लूँगी, ठीक है। बढ़िया से मिक्स कर लीजिए इसे। और अगर इसमें गांठें और लम्स, मतलब biscuit अगर ठीक से नहीं पीसा हुआ है, अगर आपका दिख रहा है कि मेरा रह गया है, तो उसे अच्छे से क्रश कर लीजिए इस तरीके से, ठीक है। अब इसमें हम ऐड करेंगे one teaspoon baking powder and half teaspoon baking soda. Then इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, ठीक है।
यहाँ पर भी हमने इसे मिक्स कर लिया है। अब इसमें डालेंगे milk. इसमें हम थोड़ा थोड़ा milk करेंगे, डालेंगे एक साथ, आप बिल्कुल ना डालें, ठीक है। तो आहिस्ता आहिस्ता इसमें milk ऐड कीजिए। तो हमने थोड़ा थोड़ा milk डाल के <clears throat> डालकर इसमें हमने मिक्स कर लिया है। और देखिए इसकी इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए, ठीक है, बिल्कुल रिबन की तरह गिरता हुआ। और मैंने एक ग्लास से थोड़ा कम मैंने लिया था milk, उसमें मेरा 1 टेबल स्पून milk बच गया है, ठीक है। और ये परफेक्ट है, अब इसमें milk नहीं जाएगा, ये हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे one by one dry fruits. ये akharot डाल देंगे, कैश्यू, किशमिश, आमंड और ये डाल देंगे अपना tutti फ्रूटी और इसे मिक्स कर लेंगे। इसे मिक्स करने के लिए हम इस स्पैचुला जो लेंगे उससे की सहायता से इसे मिक्स करेंगे, कट एंड फोल्ड के मेथड से, ठीक है। इसे से मिक्स कीजिए। अब ये डन है, ये हो चुका है। इसे हम साइड में रखेंगे। अब सॉरी, मैं इसमें ऑयल डालना मैं भूल गई थी, तो कोई नहीं, मैं ऑयल अभी डाल देती हूँ, ठीक है। वो साइड में रखा हुआ तो मैं मेरे माइंड से स्किप हो गया। और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे, ठीक है। आप milk के डालने के बाद उसके बाद आप इसे ऑयल डाल दीजिए, ओके। तो यहाँ पे मैंने ऑयल डाल के मिक्स कर लिया है। जस्ट ड्राई फ्रूट डालने से पहले इसमें पहले ऑयल डाल के अच्छे से मिक्स कर लीजिए, फिर इसमें ड्राई फ्रूट ऐड कीजिए। वो ड्राई फ्रूट ऐड कीजिए, मेरे माइंड से थोड़ा स्किप हो गया था तो मैंने अभी डाल दिया। यहाँ पे लिया है मैंने सिक्स इंच का ये मेरा टीन है, केक टीन है, ठीक है। अब इसे हम अल्मोनियम का, इसे हम थोड़ा सा ऑयल डाल के ग्रीस कर लेंगे। मैंने ऑयल डाल दिया है, जो मैंने डाला था केक में वही ऑयल यूज किया इसमें। और अच्छे से ग्रीस करके अब इसमें हम डाल देंगे अपना जो साइड में रखे थे केक का बैटर ये वाला, ठीक है। तो हम इसमें डाल देंगे। आपके पास अगर नहीं हो मोल्ड तो कोई मसला नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई मसला नहीं है। आप इसमें किसी भी डब्बे में या किसी भी बाउल में जो अल्मोनियम का हो या स्टील का हो, उसे ग्रीस करके आप बना सकते हैं। तो इसे एक बार टैप कर लेते हैं इस तरीके से। ये डन है यहाँ पर। अब हम यहाँ पे कुछ ऊपर से dry fruits लगा रहे हैं, ठीक है। जिस तरीके से आपको लगाना है लगा सकते हैं। dry fruits लगाइए, कोई भी नट्स लगा सकते हैं आप। इसमें आप कोई भी नट्स यूज कर सकते हैं। मेरे पास जो था मैंने वो डाला है। आप किशमिश डाल के बनाइए, आलमंड डाल के बनाइए, कुछ भी, कोई भी ड्राई फ्रूट्स अपने पास जो भी अवेलेबल हो वो डाल डाल दीजिए। बहुत ही टेस्टी बन के रेडी होता है और बहुत फटाफट बन जाने वाला ये recipe है, ठीक है। और हमने रखा था इसमें जो मैंने ड्राई टूटी फ्रूटी थोड़ा बचा लिया था, वो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। रैंडमली मैंने इसमें डाल दिया है, ठीक है। अभी ये डन है। मैं इसे बनाऊंगी आज ओटीजी में नहीं बेक करूंगी, मैं इसे बनाऊंगी आज तवे पे। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पे लिया है मैं एक लोहा का तावा, ठीक है। प्री प्री हीट ये हो चुका है दस मिनट तक, और मैंने अपना केक का बैटर इस पर रख दिया है, टीन रख दिया है। अब इसे हम ढक देंगे। तो देखिए मैंने ये पतीला चढ़ा के मैंने प्लेट्स ऊपर रख दी है, ये प्लेट रखा है मैंने। अब इसे हम 25 से 30 मिनट बाद इसे हम देखेंगे, चेक करेंगे, ठीक है। 25 से 30 मिनट से पहले आप इसे ओपन ना करें। और इसे मैंने लो फ्लेम पे ही चढ़ाया है, ठीक है। तो देखिए हमारा पे यहाँ पे यहाँ पे हमारा केक डन है। मैं इसमें स्टिक डाल रही हूँ तो देखिए बिल्कुल क्लीन निकल रहा है। इसका मतलब ये केक बिल्कुल बेक हो चुका है, ठीक है। तो हम इसे डिमोल्ड करते हैं। तो एक बार इसमें चाकू घुमा के हम इसे डिमोल्ड करेंगे। तो देखिए हमारा बन के ये रेडी है। सुपर सॉफ्ट बना है और बिल्कुल गर्म है ये, ठीक है। अभी ठंडा नहीं है, बिल्कुल गर्म गर्म है इसे। मैं आपको दिखाती हूँ। मैंने इसमें एक और प्लेट लगा के मैं इसे पलट लूँगी, बने ये टूट जाएगा क्योंकि गर्म है। मैंने इस वीडियो के लिए मैंने गरम गरम इसमें डिमोल्ड कर दिया है, लेकिन आप इसे गरम गरम बिल्कुल भी डिमोल्ड ना करें, ठीक है। अब देखिए, आप देख पा रहे हैं कितना सुपर सॉफ्ट बन के रेडी हुआ हमारा केक, और एकदम स्पंजी और कितना अच्छा कलर आया है, और कितना जितना भी सुंदर दिख रहा है उतना ही खाने में टेस्टी भी है। एक बार इसे ट्राई ज़रूर कीजिए और इस क्रिसमस बनाइए, रेगुलर बनाइए और प्रसाद भी बना कर ले जाइए। और इसे आप ज़रूर से ज़रूर बनाइए। जितना ही देखने में ये है उतना ही खाने में भी टेस्टी है। देखिए मैं इसे कट कर रही हूँ, कट करके भी आपको दिखा दे रही हूँ, लेकिन ये ब्रेक करेगा क्योंकि ये बहुत गर्म है। तो आप इसे, मैंने वो जैसे बताया कि इसे ठंडा ठंडा बिल्कुल ही गर्म गर्म इसे डिमोल्ड ना कीजिए, ठीक है। देखिए मैं गर्म में काट रही हूँ तो ये टूट रहा है, ऐसे से भाप भी निकल रहा है क्योंकि बहुत ही गर्म है। देखिए ये टूट रहा है क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्म है। तो इसे ठंडा पूरा एकदम कूल डाउन होने के बाद ही इसे आप डिमोल्ड करें, ठीक है। गर्म में बिल्कुल डिमोल्ड ना करें। तो मैं इसे पास से दिखा रही हूँ, देखिए अब कितना ब्यूटीफुल लग रहा है देखने में। ये ब्रेक हो गया क्योंकि गरम गरम मैंने इसे कट किया है, ठीक है। तो आप इस इस recipe को ज़रूर एक ट्राई दें और मेरी वीडियो आपको पसंद आती है तो इसे लाइक और शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो, और बेल आइकन को क्लिक जरूर कीजिए फॉर ऑल अपडेट्स। तो फिर मिलते हैं ऐसे ही यूनिक और अच्छे टेस्टी recipe के साथ, क्योंकि आपने देखा कि मैंने कुछ ही घर के कुछ ही चीज़ों से मैंने ये इतना टेस्टी केक बना के रेडी किया है। तो ऐसे यूनिक recipe के साथ मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में। फिर तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।